हेलो अरेवन वेलकम बैक टू ऑनलाइन स्टडियों आज हम इस वीडियो में बात करेंगे साइन्स का एक बहुत इंपॉटेंट टॉपिक माइट्रोकॉंड्रिया के साथ सांत लाइसोजोम और इसमें हम लोग एक और छोटा सा इंपॉर्टेंट टॉपिक को इंग्लूड कर दिया है राइबोजोम जो की बहुत इंपॉर्टेंट है तो इस वीडियो के साथ एंड तक बने रही है कुछ पूछे जाते हैं तो आप इ कुछन देखिए निम्न में से किस कोशिकां को आत्म घाती बैग कहा जाता है आत्म घाती बैग आत्म हत्या के थैली के रूप में हम लोग लाइसोजोम को जानते हैं यानि option A यहां पर करेक्ट होगा सबसे छोटा जीव जो स्वैम विकास एवं प्रजानन करने में समर्थ ह सबसे छोटा जीव जो स्वैम विकास करने एवं प्रजानन करने में समर्थ हैं उसको हम लोग माइक्रो प्लाजमा कहते हैं option A बिल्कुल सही होगा question number 3 वस्वसन स्रिंकला का उप्योग कर पादब कोशिका में उर्जा उत्पादन करता है उसे हम लोग किस नाम से जानते हैं लाइसोजोम के संदर में कौन सा कतन सही है इसमें ऐसे एंजाइम होते हैं जिसमें जीव द्रब्य को घुला देने की सकती या फिर नश्ट कर देने की चमता होती है बिल्कुल सही है इसे आत्मगत्या की थैली यानि आत्मगाती बैग के रूप में हम लोग जानते हैं तो यह बिल्कुल सही है दोनों के दोनों पॉइंट्स बिल्कुल सही है यहाँ पर साही हँ आंसर बने का ओप्षिन्स दोनों कतन सही है टॉपिक है मैं उस पर ले करके चल रहा हूं और प्लीज आप लोग सपोर्ट करें और इस वीडियो को अपने फ्रेंड के साथ ही जरूर सेयर करें साथ साथ चायो को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेस में बिल आइकन को और आज किस वीडियो का लाइक का टार्गेट में आप्सन C को टिक करेंगे सॉरी आप्सन B यहां पर करेक्ट होगा यानि कि RNA और प्रोटीन की बनी होती है ठीक है प्रोटीन और RNA की बनी होती है तो राइट आंसर हो जाएगा आप्सन B को टिक करेंगे चलिए लाइसोजोम किससे रक्षा करता है तो यहाँ पर ध्यान लगना है के लाइसोजोम किस की बनी होती है कोउची का जिल्ली प्रोटीन बबं लीपीर की बनी होती है यह ओट आइट आसर निम्र में से किस जीव को का सिधान्त का पालन नहीं करते यानि कि कौन सा जो जी हो है वो कुछी का सिधान्त का पालन नहीं करते यानि कि कौन सा जो जी हो है वो कुछी का सिधान्त का पालन नहीं करते बी को टिक करेंगे ट्राफिक पुलिस किसे कहते हैं ट्राफिक पुलिस की संग्या किसे दी गई है ट्राफिक पुलिस की संग्या गौल जी काय को दिया गया, ऐप्सिन B को टिक करेंगे, गौल जी काय. अगला प्रश्ण है, माइट्रो कांड्या की खोज किस ने की थी? बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत बार पूछा गया, mytrockondria के खोज किसके तोरह की गई थी साहय answer बोल्टमैन C को टिक करेंगे, लेकिन इसका जो मायट्रो कोंडिया जो रखा गया था वो benda ने रखा था, तो साहय answer यहाँ पे फिलहाल C को टिक करेंगे, खोज की गई थी, अल्टमैन के दोरह डी डूबे यहाँ पर जो तेख रहे हैं आप डी डूबे ने लाइसोजोम की खोच की थी माइट्रोकॉंड्रिया का भीतर वलन कहलाता है भीतर वलन क्या कहलाता है तो आपने अगर mitochondria को अच्छे तरी किसे पढ़ाऊगा तो वहाँ पे आपने एक नाम देखाऊगा क्रिष्टी, क्रिष्टी, सही आंसरों का अपसर ए, क्रिष्टी, ठीक है, इसके बीतर वलन करत कालाता है, क्रिष्टी प्रोटीन निर्माड का सक्रियस्थल most important questions, एकदम विवयाई प्रशनेगे, हमेशा रिपीट होते रहता है, प्रोटीन निर्माड का सक्रियस्थल के नाम से वह लोग किसे जानते हैं राइबोजोम, D will be right answer राइबोजोम, next questions बनता है कि क्रिष्टी सहायक होता है, किसमे क्रिष्टी सहायक होता है, किसमे स्वसन में, ठीके, स्वसन में C will be right answer, कौन सा कुसिखांग पाचक थैली कहलाता है पाचक थैली कहलाता है कौन सा एंजाइम सॉरी, कौन सा कुसिखांग पाचक थैली कहलाता है तो सही answer बने का option B, लाइसोसोम, ठीके लाइसोसोम कोई टिक करेंग, option B है, आपके correct होगा, पाधब कुसिखांग का रसोई घर किसे कहा जाता है तो अपने किसको पड़ा होगा जो हरीत लबक होता है, इसी को कहते है C will be right answer इन में से कौन, प्रोटीन निर्माण का केंदर होता है उपर होगा देखा था, प्रोटीन निर्माण का सक्रियस धल, किसे कहा जाता है, राइबोजोम को सही answer बनी का option C, राइबोजोम निम्लिखीत में से किसको कुसिखा का सक्तिग्री, यानि कि कुसिखा का powerhouse के रूप में जाना जाता है कुसिखा का सक्तिग्री, अलग-लग नाम उसे questions देखने को मिलता रहता है, तो कुसिखा का सक्तिग्री के रूप में हम लोग किसे जानते है सुत्रकर्निका, दीखें सुत्रकर्निका हिंदी वर्ड है लेकिन इंगलिस में इसको mitochondria के नाम से जाना जाता है, तो इससे आप confused नहीं होंगे, option हम B को टिक करेंगे सुत्रकर्निका, next one निमलीखित में से कौनसी कोसिका अंगक, वनसपत्ती तथा पसु कोसिका दोनों में उपस्तित होता है यहाँ पे सज़ा अंसर पने का option D, जो mitochondria होता है, सुत्रकर्निका जो होता है, वो कोसिका अंगक, यानि वनसपत्ती में भी होता है, पसु कोसिका दोनों में उपस्तित होता है लेकिन कभी-कभी questions यह पोजाता है कि वनसपत्ती कोसिका और पसु कोसिका में अंतर क्या है, तो अंतर वहां पर होता है कोसी का वित्ती, कोसी का जो वित्ती होता है, वो वनसपत्ती में तो होता है, लेकिन पसु कोसी का वित्ती नहीं होता है, यही मुख्या अंतर होता है, अक्सर ये questions पूछा दाता है, तो फिलाल यहां पर हम option D को टिक करके आगे तो टिक करेंगे, नेक्स्ट करन देखिए, निमलीखित में से किसके मद्ध सिनेप्स अंतराल, सिनेप्स अंतराल इस्तीत होता है, बहुत बार ये प्रश्मी पूछा गया, सिनेप्स अंतराल किसके मद्ध पाया जाता है, तो दो दंतरीका कुसीकाओं की बीच के जो गैप हो जाता है यहां पर सही आंसर बनेगा option C, mitochondria में ही टूट करके यह होता है, तो C को टिक करेंगे, यदि mitochondria काम करना बंद कर दे, तो कुशिका में कौन सा कारे नहीं होगा, कुशिका में कौन सा कारे नहीं होगा, भोजन का अक्सी करण ठीक है भोजन का अक्सी करण option P पादब कोशी का भीत्ती मुख्य ता किस की बनी होती है C will be right answer C को टिक करेंगे C कौन सा कोशी कांग protein sensation में मुख्य भूमी का निभाता है protein sensation में मुख्य भूमी का निभाता है एंड्रो प्लास्टिज में reticulum एवं ribosome तो ribosome देखकर क्या options को टिक कर सकते हैं option P यहाँ पर correct होगा next one का है निमलिकित में से किसको cell का power plant cell का power plant जैसे कुशिका का सक्तिक्री देखा था वहाँ पर लिखा गया power plant power plant mitochondria कोई कहा जाता है यानि B को टिक करेंगे nucleus के बाहर DNA कहाँ पर मिलता है nucleus के बाहर DNA कहाँ पर मिलता है तो यह आपका mitochondria में मिलता है C को टिक करेंगे यह सभी questions बहुत important है direct पूछे जाने की chances से बहुत expected है आप इनको अच्छे से याद रखेंगे निवन मैं से किस कोशिकाग को atom bump कहा जाता है किस कोशिकाग को atom bump के नाम से लाइसोजोजों C will be right answer L Avo Zon जिवाड़ो कोशिका में सुतर करनिका की संख्या बताई तो ध्यान रखेंगे जिवाड़ो में कोई भी mitochondria नहीं होता है सुनने होता है ठीक है सुनने होता है यानि कि D को टिक करें नेक्स्ट वन कहकर है कि जिवाडवी कुशिकाओं में नहीं होता है जस्ट अभी बात किया कि जिवाडवी कुशिकाओं में सुत्र करनी का नहीं होता है सुनने होता है तो C को टिक करेंगे सुत्र करने का नहीं होता है ठीक है चलिए अगला क्वेशन्स अब आपके लिए एक छोटा सा क्यूज का क्वेशन्स है दो क्वेशन्स है पहला क्वेशन्स ही है और दूसरा Quesons यह होगा A-B-C नहीं लिखने, आपको पूरा नाम लिखने है, ताकि समझ में आप ठीक है, और उसी तरह से Second Quesons है कि Vasa का संचय कोसिका के कौन सा अंकरता है, तो मैं आपको इसका राइट अंसर बताता हूं, Vasa का संचाह जो कोशिका का कौन सांग करता है तो राइट आंसर बनेगा गौल जी का यहां पर राइट आंसर बनेगा तो देखे फेंस उमीद करते हैं कि आप लोग को ये 32 टू कोशन्स बहुत अच्छे लगे होंगे वीडियो पसंद आई होगी वीडियो अच्छे लगे हो तो प्लीज वीडियो को लाइक करें दोस्तों के साथ सेर करें साथ इसाथ चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकन को आल प